Hi friends, welcome to GRS technical. आज हम लोग सीखेंगे अंगूर से बियर बनाना, जिसे शराब कहते हैं हिंदी में। अंगूर और एलोवेरा से बियर बनाएं और शक्ति भरपूर पाएं। दोस्तों, हमारे बॉडी में कैल्शियम की कमी हो, थकावट हो, अनिद्रा हो, सारा कुछ इस बियर से दूर हो जाएगा। सबसे पहले गुच्छे से अंगूर को इस तरह से छोटे-छोटे निकाल लेना है, ध्यान रखेंगे, और इन सबको मिश्रित कर लेना है इस तरह से। देखिए फ्रेंड्स, नशा तभी होगा जब अंगूर थोड़ा ज़्यादा पका हो। ये देखिए, इस तरह का अंगूर पूरा हरा रहेगा तो नशा नहीं आएगा। अब इन सबको इस तरह से मिक्स कर देना है। देखिए अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है, या फिर आप ग्राइंडर में भी मिक्स कर सकते हैं। ऐसे तो मैं हाथ से ही बता रहा हूँ। इस तरह से आपको इसको गार लेना होगा। ये देखिए नीचे। अब इसमें एलोवेरा, ये जो लिक्विड है जेल्स, इसको हम लोग मिलाएंगे अच्छे तरीके से। इस तरह से इसको निकाल लेना है। ये देखिए, इसको डाल देना है। देखिए कितना गाढ़ा हो गया है ये, बिल्कुल ग्रेवी की तरह। ये बियर आपको कोई नहीं बताएगा। इस तरह का बियर पी के आप ऊर्जावान, शक्तिवान, कैल्शियम, पोटेशियम और प्रोटीन, साथ ही साथ शरीर के आयरन और मिनरल को भी बढ़ा सकते हैं। इसको फ्रेंड्स 24 घंटे तक आप फ्रीजर में रख सकते हैं या किसी ठंडे प्लेस में रख सकते हैं और अगले दिन इसका उपयोग करें। शरीर की हर कमियों को ये दूर कर देगा। अगर शरीर में ज़्यादा कमजोरी हो तो इसमें ग्लूकॉन डी भी मिला सकते हैं, तो ज़्यादा टेस्टी और असरदार बियर आपका घर में ही बनकर तैयार हो जाएगा। लाइन में नहीं लगना पड़ेगा और स्वास्थ्य के लिए भी यह काफ़ी लाभकारी है। कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है क्योंकि इसमें एलोवेरा मिला है। इसको और अच्छे से मिक्स कर दीजिए। शरीर की तमाम रक्त ग्रंथियां भी शुद्ध हो जाएंगी और मजबूत हो जाएंगी। डब्ल्यूबीसी का कमी भी दूर हो जाएगा। इस तरह के बियर पीने से तनाव से मिलेगी मुक्ति, नेत्र संबंधित विकार भी दूर होंगे। जरूर बनाएं, जरूर पिएं। ध्यान रहे, बनाने के एक दिन बाद।